Hello students, welcome to Shikshayug Maths Academy. हम पढ़ रहे हैं हिस्ट्री और ये हिस्ट्री का अपना फोर्थ लेक्चर है। तीन लेक्चर हमारे हो चुके हैं। इसके अलावा हमारे एकेडमी के द्वारा अर्थमेटिक और एडवांस मैथ पढ़ाया जा रहा है, जो कि आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो, वहाँ से आप पढ़ सकते हो। तो हम बात करते हैं आज अपने टॉपिक पे, हिस्ट्री पे, इतिहास पे। और इतिहास में पढ़ रहे थे हम कौन सा, आधुनिक भारत। आधुनिक भारत जो कि शुरुआत होती है आधुनिक भारत से 1707 से। आधुनिक भारत में मुख्य रूप से क्या है कि जब 1707 से शुरुआत होती है तो उस समय मुगल शासन करते हैं, उनकी स्थिति कैसी, उनके राजाएं कौन कौन से हैं, कैसी स्थिति थी, हमने वो पढ़ा। उसके बाद पढ़ते हैं हम कि उस दौरान जो विदेशी कंपनी आती हैं, यूरोपीय कंपनी आती हैं, पुर्तगाली हैं, डच हैं, अंग्रेज हैं, डेन्स हैं और फ्रांसीसी हैं, ये आते हैं, उनकी स्थिति अब पढ़ रहे हैं। इसके बाद क्या होगा कि उस दौरान अलग-अलग छोटे-छोटे राज्य थे, हैदराबाद था, कर्नाटक था, मराठा था, राजपूत राज्य थे, अवध था, इनके बारे में पढ़ेंगे। बहुत और भी हैं, बंगाल है, जैसे करके जो भी हैं उनके बारे में एक एक के बारे में पढ़ेंगे कि ये कंपनी आती हैं, इनमें से कंपनी कौन सी विजित होती है, किन के साथ क्या क्या विवाद होते हैं, कौन सी लड़ाइयाँ लड़ी जाती हैं, कौन सी संधियाँ होती हैं, लास्ट में ईस्ट इंडिया कंपनी किस प्रकार विजित होती है। तो सभी सीरीज में हम देखते चलेंगे और एक एक के आप नोट्स बनाते चलें। लास्ट में हम अपने नोट्स भी आपको दे देंगे। अगर आप पहले चाहते हैं तो अपने नोट्स खुद हैंड राइटिंग में बना सकते हैं, तो बाद में हम अपने खुद भी दे देंगे। तो यहाँ से हम सीरीज से पढ़ेंगे और आज हम पढ़ रहे थे कौन से, यूरोपीय कंपनियों का आगमन पार्ट टू। और उसमें कौन सी कौन सी पढ़ी थी हमने, पुर्तगाली पढ़ चुके थे और डच पढ़ चुके थे। अब पढ़ेंगे हम अंग्रेजों का आगमन, ठीक है, या बोल सकते हैं आप क्या, ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन है, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी दिखाई दे रहा, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन है। ईस्ट इंडिया कंपनी है ना, हुआ क्या था कि समय था पंद्रह सौ निन्यानवे का, वन फाइव डबल नाइन, पंद्रह सौ निन्यानवे का समय था। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ तक सही दिख रहा, ठीक है, पंद्रह सौ निन्यानवे में क्या होता है कि ब्रिटेन में एक कंपनी की स्थापना होती है। ब्रिटेन में एक कंपनी की स्थापना होती है। भाई मैं प्रत्येक लाइन सीधे लाइन टू लाइन नहीं लिखूंगा, आपको समझा के चलूंगा, आप अपने लिख सकते हैं। ब्रिटेन में कंपनी की स्थापना होती है जिसका बाद में नाम रखते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी। उस समय नाम कुछ और था, लेकिन क्या है बाद में उसका नाम रख दिया ईस्ट इंडिया कंपनी। और इस कंपनी की स्थापना होती है, ये कंपनी चाहती है कि हम पूर्व में जाकर व्यापार करें। पीछे की कक्षा में हम पढ़ चुके हैं, पीछे के लेक्चर में हम पढ़ चुके हैं कि यूरोपीय देशों का और पूर्वी देशों का आगमन है वो अवरुद्ध हो जाता है। क्यों हो जाता है वो आपने पीछे लेक्चर में पढ़ा है, अगर नहीं पढ़ा है तो आप पीछे का लेक्चर जरूर देखिए, उसके बाद आपको कहानी अच्छे से समझ में आएगी। तो क्या था कि ये चाहते थे कि हम यूरोपीय देश चाहते थे कि हम पूर्वी देशों के साथ व्यापार करें। पूर्वी देश में हो सकता है चाइना हो सकता है, इंडिया हो सकता है, मलेशिया है, सुमात्रा है, इंग्लैंड, ये क्या था, श्रीलंका है, ऐसे करके जो भी देश हैं इनके साथ ये क्या चाहते थे कि व्यापार करना चाहते थे, इनकी इच्छा थी। फिर क्या होता है कि 31 दिसंबर, डेट करेक्ट नहीं पूछता है, बाकी मैं बता देता हूँ, आप इतना याद रखें 1600 ईस्वी, ठीक है, आप सिर्फ इतना याद रखें 1600 ईस्वी। 1600 ईस्वी में क्या होता है कि ब्रिटेन की जो महारानी है एलिजाबेथ प्रथम, ब्रिटेन की महारानी, कहाँ की रानी है भी, ब्रिटेन की महारानी एलिजा एलिजाबेथ प्रथम, ये कहती है भाई चलो आपने अपनी कंपनी की स्थापना की है, इतना खर्चा लगाया है, आपको ना पूर्वी देशों के साथ व्यापार करने का अधिकार दे देते हैं। ये एक चार्ट जारी करती है जिसको आप बोल सकते हो अधिकार पत्र चार्ट, या फिर आप बोल सकते हो एक अधिकार पत्र जारी करती है कि आप ना क्या करो, पूर्वी देशों के साथ क्या करो, पूर्वी देशों के साथ व्यापार कर सकते हो। कितने साल के लिए, इसमें कंडीशन है, पूर्वी देशों के साथ जो आप व्यापार करोगे ना उसकी कंडीशन रहेगी 15 वर्ष तक, और इस पे ना एकाधिकार है, ठीक है, सॉरी एकाधिकार, इस पे क्या है, एकाधिकार है भाई, आप है ना सिर्फ आप ही व्यापार करोगे, इसका मतलब सिर्फ कंपनी के कर्मचारी, कंपनी के अधिकारी ही व्यापार करेंगे पूर्वी देशों के साथ, और कोई देश का अन्य नागरिक, अन्य व्यक्ति, अन्य बिजनेसमैन वहां जाके व्यापार नहीं करेगा। जैसे कि आजकल सरकार में चलता है ना, कुछ भी नीलामी होती है, अडानी लेगा या अंबानी लेगा, बाकी का नाम तो चलता ही नहीं है भाई। आज की परिस्थितियां जैसे आप देख रहे हो तो बहुत लोग कहते भी हैं कि भाई ये सरकार मोदी की नहीं, अडानी और अंबानी की है। उसके बारे में मैं ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा, मैं विवादों से बचना चाहूँगा, किसी सरकार की आलोचना नहीं करना चाहता मैं। मैं सिर्फ आप एक एग्जाम्पल देना चाहता हूँ आपको कि यहाँ पे कहते हैं कि सिर्फ एक कंपनी का ही व्यापार होगा, अधिकार होगा, और बाकी कोई वो नहीं होगा, ठीक है। इस प्रकार इनका हो गया अधिकार। इसके बाद क्या होता है भाई, 1608 का समय आ जाता है। कब? 1608। 1608 के अंदर क्या होता है, 1608 के अंदर ब्रिटिश सम्राट है कौन, <clears throat> ब्रिटिश सम्राट क्या करता है, कैप्टन हॉकिंस को भेज देता है भाई। एक शाही फरमान जारी होता है, एक शाही फरमान के साथ, शाही फरमान के साथ कैप्टन हॉकिंस का नाम तो सबने सुना होगा, कैप्टन हॉकिंस के नाम एक शाही फरमान जारी करता है ब्रिटिश सम्राट कि जाओ आप वहाँ जाके, अकबर के नाम जारी करता है कि जाओ वहाँ के शासक हैं, इंडिया के, भारत के शासक हैं अकबर, उनके पास जाओ आप और आप ना वहाँ पे व्यापार करने की अनुमति मांगो, वहाँ पे आप व्यापार करो, अपनी फैक्ट्रियाँ खोलो आप। लेकिन जब हॉकिंस पहुँचते हैं यहाँ पे, कहाँ पे, इंडिया में, उस समय अकबर की मृत्यु हो चुकी है और वहाँ पे उस समय कौन है, शासक हैं जहांगीर। कौन है? जहांगीर। और जहांगीर से आकर ये कहते हैं कैप्टन हॉकिंस कि हमें ना सूरत में फैक्ट्री खोलनी, हमें ना सूरत में क्या करना है भाई, फैक्ट्री खोलनी है। कौन? कैप्टन हॉकिंस कहता है जहांगीर से कि हमें सूरत में फैक्ट्री खोलनी है भाई। नाम किसके लेके आया था ये? अकबर के। लेकिन अकबर की हो चुकी है उस समय तक मृत्यु, जब ये पहुंचता है उसकी मृत्यु हो चुकी थी। तो ये शाही फरमान लेके आता है और सूरत में फैक्ट्री खोलने की अनुमति मांगता है। इसके बाद क्या होता है, थोड़ा सा ब्राइटनेस ज़्यादा तेज़ तो नहीं है, देखना एक बार, वैसे ही चलो कोई बात नहीं। अभी क्या होता है कि 1609 में जेम्स प्रथम है वहाँ का सम्राट। एक साल बाद यानी कि 1609 में, कब? 1609 में सम्राट जेम्स प्रथम, ठीक, जेम्स प्रथम एक और अधिकार पत्र जारी करता है। कौन? जेम्स प्रथम। कौन सम्राट है यहाँ का, शासक है, कहाँ का? ब्रिटेन का। ये कहता है कि भाई आपको ना अधिकार पत्र है कि आपको जो पंद्रह वर्ष का जो व्यापार करने का एक अधिकार था ना, जो पंद्रह वर्ष का था, वो व्यापार करने का एक अधिकार आपको अनिश्चित काल के लिए है। व्यापार का अधिकार है वो अनिश्चित काल के लिए है, आपको पंद्रह साल नहीं, अनिश्चित काल, आपकी जब तक इच्छा हो, लाइफ टाइम आपका है, लाइफ टाइम पास बना दिया भाई। व्यापार करने का अधिकार है वो अनिश्चित काल के लिए है। अनिश्चित काल का मतलब है जब तक आप चाहते हो तब तक आप व्यापार कर सकते हो, जब तक आप चाहते हो तब तक आप व्यापार कर सकते हो, ऐसा इनका उद्देश्य रहता है। ठीक है, यहाँ तक सब दिख रहा है। ये कहते हैं कि तब तक अपना अपना व्यापार आप कर सकते हो। और ये क्या करते हैं फिर सोलह सौ ग्यारह में, सोलह सौ ग्यारह में मसूलीपट्टनम में अपनी एक पहली फैक्ट्री खोलते हैं भाई। कौन? अंग्रेज। सोलह सौ ग्यारह में मसूलीपट्टनम, ठीक है, मसूलीपट्टनम में पहली व्यापारिक कोठी या पहली फैक्ट्री, पहली फैक्ट्री ये खोलते हैं भाई। कहाँ पे? मसूलीपट्टनम में। मसूलीपट्टनम में कब? सोलह सौ ग्यारह में ये अपनी एक व्यापारिक कोठी करते हैं, यानी कि एक फैक्ट्री खोलते हैं। इसके बाद क्या होता है भाई ये कि सोलह सौ तेरह में ये क्या करते हैं, जहांगीर से एक <clears throat> इसके बाद क्या होता है कि जहांगीर से एक फरमान प्राप्त होता है कि आप ना अब सूरत में भी फैक्ट्री और स्थायी फैक्ट्री खोल सकते हो। ये जो फैक्ट्रियां पहले खोली थी सूरत में, एक ये खोली थी, ठीक है, इसके बाद ये मसूलीपट्टनम में खोली है।
कौन सी कौन सी हैं? एक ये मसूलीपट्टनम में थोड़ा हाईलाइट कर देता हूँ, एक ये सूरत में है। ये दोनों फैक्ट्रियां हैं, ये स्थायी फैक्ट्रियां नहीं हैं। और 1613 के समय में, इससे नीचे तो शायद आपको दिखेगा नहीं, 1613 में क्या होता है, 1613 में, 1613 में अब एक अंग्रेज अधिकारी है जिसका नाम है कैप्टन बेस्ट। कैप्टन बेस्ट ये क्या करता है, कैप्टन बेस्ट 1613 में एक पुर्तगाली जहाज, पुर्तगाली बेड़ा है, एक पुर्तगाली जहाज है, ठीक है, पुर्तगाली जहाज वो विजीत जीत लेता है भाई, जीत लेता है, ठीक है ना, पुर्तगाली जहाज को जीत लेता है। और पुर्तगाली जहाज को जीत लेने से अब जो सम्राट है इंडिया का, कौन है, जहांगीर, वो बड़ा खुश होता है। चलो भाई आप तो बहुत अच्छे आदमी हो, आपने पुर्तगालियों को हरा दिया है, आप है ना स्थायी फैक्ट्री खोल सकते हो, ठीक है, आप सूरत में स्थायी फैक्ट्री, अब सूरत में जो थी वो पहले कौन सी थी, अस्थायी थी। अभी कहता है कि आप सूरत में है ना स्थायी फैक्ट्री खोल सकते हो, स्थायी फैक्ट्री। अब भाई एक बात बताओ, जीता कौन, कैप्टन बेस्ट, कहाँ का, इंग्लैंड का। हार, हार किसकी हुई, पुर्तगालियों की। तो इसको क्या फायदा हुआ भाई, फोन में देखें पर एक मिनट, बैटरी इश्यू तो नहीं है। चलो हम देख रहे हैं कि क्या होता है कि 1613 में कैप्टन बेस्ट है वो पुर्तगाली जहाज के एक बेड़े को हरा देता है, जिससे जहांगीर खुश होता है और क्या होता है कि सूरत में स्थायी फैक्ट्री खोलने का वो दे देता है भाई, फरमान जारी कर देता है। ऐसा क्यों करता है ये, एक समय है कि पुर्तगाली है ना वो इतने आक्रामक हैं, इतने आक्रामक हैं कि उन्होंने क्या है कि ताबड़तोड़ अपने व्यापार के लिए उन्होंने क्या कि अपनी कंडीशन चला रखी है। पीछे की क्लास में हमने पढ़ा था कि एक उन्होंने कार्टेज व्यवस्था भी चलाई थी और वो कार्टेज व्यवस्था ना अकबर भी मानने के लिए बाध्य हो गया था। ये पुर्तगाली क्या करते थे, जो यहाँ से जो सामान जाता था ना समुद्री रास्ते के तहत, उस पर क्या करते थे, अपना अधिकार स्थापित करके चलते थे। हम्म, हो गया, ठीक है।
ठीक, तो वो क्या करता कि अकबर भी उसको मानने के लिए बाध्य हो गया था। इस कंडीशन में क्या हुआ, अकबर का जहांगीर है और उसे भाई तुम्हारे पूर्वजों को भी इन्हें बेबस कर दिया था इन पुर्तगालियों ने आकर, और एक बंदे ने आकर इनकी वाट लगा दी, तो बड़ी खुशी की बात है, ये बंदे ऐसे हैं जो अपने काम आएंगे। तो खुश होकर क्या करता है कि भाई चलो आपको नई अधिकार दे दिया कि आप स्थायी फैक्ट्री खोलो। ठीक है, ये एक बार इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, मैं रिवाइज कराता हूँ। ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन है, ईस्ट इंडिया कंपनी आई है जो अंग्रेजों की कंपनी है। कब आई है, इसकी स्थापना कब हुई है, पंद्रह सौ निन्यानवे में हुई है। कहाँ हुई, ब्रिटेन में हुई है। कौन सी कंपनी, नाम कुछ और था, बाद में ईस्ट इंडिया कंपनी रखा गया। फिर क्या था इसकी सोलह सौ ईस्वी में महारानी एलिजाबेथ, ठीक है ना, महारानी एलिजाबेथ क्या करती है, महारानी एलिजाबेथ क्या करती है, एक चार्टर या एक अधिकार पत्र जारी करती है और क्या कहती है कि आप पूर्वी देशों के साथ पंद्रह वर्ष तक व्यापार कर सकते हो, जिसके ऊपर आपका एकाधिकार रहेगा। ठीक है, और सोलह सौ आठ में एक शाही फरमान जारी किया जाता है और किसके द्वारा नहीं, किसके तहत, एक ये कैप्टन हॉकिंस है, इसको एक शाही फरमान देकर भेज दिया जाता है, इंडिया में जाओ, सम्राट अशोक से ना, सम्राट क्या नाम था उनका, अकबर से मिलो और आप ना सूरत में फैक्ट्री खोलने के लिए इजाज़त मांगो। लेकिन जब वो पहुंचे उस समय तक उनकी मृत्यु हो चुकी थी, शासक कौन थे, जहांगीर, और यहाँ पे उन्होंने फैक्ट्री खोलने की अनुमति मांगी जो कि अस्थायी थी, जो मिली वो अस्थायी थी। फिर क्या होता है कि सोलह सौ नौ में सम्राट जेम्स प्रथम व्यापार के जो अधिकार है, जो पंद्रह साल का है कंपनी को, वो बढ़ा देता है और वो कर देता है भाई अनिश्चित काल के लिए, आप अनिश्चित काल तक व्यापार कर सकते हो। उसके बाद क्या करते हैं, सोलह सौ ग्यारह में मसूलीपट्टनम में पहली फैक्ट्री खोलते हैं। कब, सोलह सौ ग्यारह में, ये दक्षिण भारत की पहली फैक्ट्री। ठीक है, अब क्या होता है कि इसके बाद क्या होता है, सोलह सौ तेरह में एक लड़ाई हो जाती है, किस किस की, अंग्रेजों की। अंग्रेजों का नेतृत्व कर रहा है कैप्टन बेस्ट। ये मच्छर आ गया, डेंगू वाला मच्छर है ये, डॉक्टर साहब बता रहे थे जिस मच्छर के पाँव सफ़ेद सफ़ेद होते हैं ना, बीच बीच में से वो डेंगू वाले होते हैं भाई, और इस मच्छर के सामने है, कैमरे के सामने जो है। अब क्या था कि सोलह सौ तेरह में कैप्टन बेस्ट पुर्तगाली जहाज को जीत लेता है और जिससे जहांगीर खुश होता है और वो यहाँ पे व्यापार करने की अनुमति दे देता है। ये यहाँ तक हमने पढ़ा, इसका एक बार आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले सकते हो। चलो मिटा दें भाई।
अरे सर्दी के मौसम में मच्छर, कमाल है भाई। बताओ माइनस में इतना मौसम, इतना माइनस का ताप टेम्परेचर होगा फिर भी मच्छर घूम रहे। चलो चलते हैं आगे। सोलह सौ पंद्रह में, हाँ सोलह सौ पंद्रह का समय है भाई, सोलह सौ पंद्रह का। अब एक कैप्टन को भेजा जिसका नाम है टॉमस रो, ठीक है, टॉमस रो। भाई यहाँ तो नाम कट रहा है भाई, क्या नाम है? सोलह सौ पंद्रह में टॉमस, टॉमस रो को, टॉमस रो को भेजा जाता है भारत में, और इसको कहा जाता है कि जाओ आप भाई वहाँ पे ना संपूर्ण भारत में व्यापार करने की अनुमति मांगो, जो कि इसको मिल जाती है। सर टॉमस रो आते हैं सोलह सौ पंद्रह में और संपूर्ण भारत में, ठीक है, संपूर्ण भारत में व्यापार करने की, व्यापार करने की अनुमति हासिल करते हैं, व्यापार करने की अनुमति हासिल करते हैं, ठीक है। अब ये व्यापार करने की अनुमति हासिल करते हैं कौन? Sir Thomas Roe. अब क्वेश्चन में ये भी पूछता है कि संपूर्ण भारत में व्यापार करने की अनुमति किसको मिली? किसको मिली थी? सर टॉमस रो को। किसको मिली थी? इनका पूरा नाम लिखते हैं बुक में लगभग सर टॉमस रो। क्या लिखा होता है? सर टॉमस रो लिखा होता है इनका नाम। और क्या करते हैं, इनको संपूर्ण भारत में व्यापार करने की अनुमति मिल जाती है। और फिर सोलह सौ तैंतीस का जो समय है, सोलह सौ तैंतीस का, इसके अंदर क्या होता है, पूर्वी जो क्षेत्र है ना, पूर्वी क्षेत्र, पूर्वी क्षेत्र में भी ये, पूर्वी क्षेत्र समझ रहे हो, अरे ये भारत है ऐसे करके, ठीक है। और ये ना इसको पूर्वी क्षेत्र यहाँ पे, यहाँ पे भी सोलह सौ तैंतीस में फैक्ट्रियाँ खोल लेते हैं, बालासोर है, पता नहीं क्या क्या नाम है जो भी, पूर्वी क्षेत्र में फैक्ट्री खोल लेते हैं भाई ये, ठीक है, पूर्वी क्षेत्र में भी फैक्ट्री खोल लेते हैं, ठीक है। कब? सोलह सौ तैंतीस में। और इसके बाद क्या करते हैं, सोलह सौ उनतालीस में मद्रास का नाम है चेन्नई है क्या, सोलह सौ तैंतीस, सोलह सौ पैंतीस में चंद्रगिरी के शासक से, चंद्रगिरी के शासक से, चंद्रगिरी के शासक से ये मद्रास को पट्टे पर ले लेते हैं भाई, मद्रास, ठीक है, मद्रास को पट्टे पर ले लेते हैं।
किसको ले लेते हैं? मद्रास को। किसके, किससे? चंद्रगिरी के शासक से। किससे? चंद्रगिरी के शासक से। लेने वाले कौन है? फ्रांसिस डे। कई बार एग्जाम में ये पूछता है कि किस अंग्रेज अधिकारी ने, किस अंग्रेज अधिकारी ने चंद्रगिरी के शासक से मद्रास को पट्टे पर लिया? किस अंग्रेज अधिकारी ने चंद्रगिरी के शासक से मद्रास को पट्टे पर लिया? तो आपका आंसर होगा फ्रांसिस, आपका आंसर होगा फ्रांसिस डे। फ्रांस का नहीं है भाई, ये इंग्लैंड का ही है। कभी आप नाम से फ्रांसिस लग रहा है तो फ्रांस का समझ जाओ, फ्रांसिस डे, ठीक है। इसने क्या किया? फ्रांसिस डे ने चंद्रगिरी के शासक से मद्रास को पट्टे पर लिया और एक किला बनाया, एक किला बनाया भाई जिसका नाम क्या था? फोर्ट सेंट जॉर्ज। एक किला था जिसका नाम था फोर्ट, फोर्ट को एक किला बोलते, फोर्ट सेंट जॉर्ज, ठीक है। एक किला बनाया फोर्ट सेंट जॉर्ज। कहाँ है फोर्ट सेंट जॉर्ज? कहाँ है? मद्रास में सर। कहाँ है? मद्रास में। ये किला बनाया किसने? फ्रांसिस डे ने। कब? ठीक है, जब चंद्रगिरी के शासक से मद्रास को पट्टे पर लिया। अब इतिहास में इसकी चर्चा कम ही मिलती है कि इसको कब बनाया था। ये इसमें ही हो जाता है कि 1635 के नज़दीकी कुछ मिला था, बुक में मुझे देखने को नहीं मिला इसका करेक्ट डेट। अगर आपको इसकी करेक्ट डेट मिलती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। मुझे इसकी मिली नहीं कहीं पे, एनसीईआरटी में, विपिन चंद्रा में, और जो UPSC preparation की किताब है ना, क्या नाम है उनका, मैं भूल गया, स्पेक्ट्रम, ठीक है, इसमें कहीं नहीं मिला मुझे, तो आप इसकी डेट देख सकते हो। ये मद्रास को पट्टे पर लेते हैं और यहाँ पे सेंट जॉर्ज फोर्ट को बनाते हैं भाई। और इसके बाद क्या करते हैं, ये सोलह सौ इक्यावन में, सॉरी सोलह सौ पैंतीस नहीं था भाई, सोलह सौ उनतालीस है ये, सोलह सौ उनतालीस, सोलह सौ उनतालीस रहेगा। सोलह सौ उनतालीस में इसको लेते हैं और ये बनाते हैं यहाँ पे। और सोलह सौ इक्यावन में ना, सोलह सौ इक्यावन में हुगली, हुगली पर क्या करते हैं, हुगली में भी व्यापार करने की अनुमति मिल जाती है। हुगली में भी कारखाना लगाते हैं, हुगली में कारखाना मिल लगा देते हैं भाई, कारखाना। पर ये कुछ एक्स्ट्रा की बातें हैं जो आपके एग्जाम में ज़्यादातर नहीं पूछता, पर फिर भी आप याद रख सकते हो ये कब सोलह सौ इक्यावन में हुगली में भी कारखाना लगाते हैं। उसके बाद बंगाल, बिहार, पटना, यहाँ जो क्षेत्र वहाँ पर भी सोलह सौ इक्यावन में लगा देते हैं। और इसके बाद क्या होता है कि आपने पिछली क्लास में पढ़ा था कि सोलह सौ इकसठ का जो दौर था उसके अंदर क्या हुआ था कि पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन का विवाह हो जाता है इसके साथ, राजकुमार क्या था, चार्ल्स द्वितीय के, चार्ल्स प्रथम था, चार्ल्स द्वितीय के साथ शादी हो जाती है। सोलह सौ इकसठ में क्या करते हैं वो पुर्तगाली एक मूर्खता का काम कर देते हैं, क्या कि बम्बई को ना सम्राट को देते, राजकुमार को देते हैं, और वो ना सोलह सौ अड़सठ में वो राजकुमार भाई साहब क्या कर देते हैं, बम्बई को कंपनी को देते हैं, बम्बई है कंपनी को सौंप दी। ठीक है, आप लिख सकते हैं कि राजशाही परिवार था कि सम्राट ने सम्राट ने बम्बई कंपनी को सौंप दी भाई। अब कंपनी को सौंप दी तो कंपनी तो पहले ही अच्छी प्रोग्रेस पे है, कंपनी तो पहले ही अच्छी प्रोग्रेस पे है। अब ये क्या करेंगे, अब बम्बई एक ऐसी जगह हो गई कि ये मैप सा है, मुझे ज़्यादा तो अच्छा नहीं आता, ये बम्बई हम मान लेते हैं, यहाँ से ये लगभग आपका हो गया कौन सा, ये हो गया भाई ऐसे ऐसे करके ना बीच में ही मैप बना रहा हूँ। तो यहाँ से इनको जाना होता था इधर के रास्ते से, तो क्या हो गया इधर से ना इनकी जो पोर्ट थी, बंदरगाह थी, वो एक अच्छी ऐसी जगह थी जहाँ पे इनको आना जाना बहुत आसान हो जाता था। अब जहाँ से इनको व्यापार करने की अनुमति मिल गई और यहाँ पे एक सस्ती जगह मिल गई और जो प्रॉपर जगह है वो मिल गई, तो इनका व्यापार तो बढ़ेगा। तो इनको सोलह सौ अड़सठ में बम्बई भी मिल गई, कहाँ से, सम्राट से, अंग्रेजी सम्राट से। ठीक है, और इसके बाद क्या होता है, सोलह सौ छियासी में ये एक बड़ा मूर्खता वाला काम करते हैं भाई। इनको जाता घमंड, ये सोचते हैं कि भाई हम अपने ही, हम बादशाह, अब इनके पास कुछ नहीं मुगलों के पास। और सोलह सौ कुछ का समय है, सोलह सौ छियासी का समय है, और ये क्या कर देते हैं सोलह सौ छियासी में हुगली को, ठीक है, हुगली को जीत लेते हैं भाई, हुगली पर कब्जा कर लेते हैं या हुगली को जीत लेते हैं, हुगली को जीत लेते हैं। अब औरंगजेब है, औरंगजेब को ये बात पसंद नहीं आई। औरंगजेब कहता कि यार हमारे ही पूर्वजों से तो ना आप व्यापार करने का अधिकार मांगते आ रहे हो, और आज आप इतने सक्षम हो गए कि हमारे ही क्षेत्र को जीत रहे हो, हमारे ही क्षेत्र को आप हमसे छीन रहे हो। अब क्या होता है कि औरंगजेब को आता गुस्सा, अपनी सेना भेजता वहाँ पे, जाओ भाई सैनिकों और इन अंग्रेज़ों की पिटाई करो। अब वहाँ से इनकी बड़ी पिटाई होती है, भाग जाते हैं। ठीक है, भागने के बाद इनको समझ में आ गया कि भाई अपना बिजनेस तो फ्लॉप हो गया, चौपट हो गया, ऐसे व्यापार तो नहीं चलेगा, हम तो ऐसा नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि औरंगजेब ने तो हम हमें पीट के बाहर निकाल दिया, अब इतनी अपनी औकात नहीं है। फिर ये बड़े चतुर आदमी थे, इन्होंने क्या किया, भाई जाके ना उनसे रिक्वेस्ट करो, फिर से अपना अधिकार मांगो फिर से, कोई बात नहीं, हमसे गलती हो गई, आगे से हम ऐसी गलती नहीं करेंगे, और हमें ना व्यापार करने की अधिकार फिर से दो, हम तो मूर्ख आदमी थे, गलती कर बैठे, दिल गलती कर बैठा इनका, जुबिन नौटियाल की तरह। ठीक है।
और ये क्या हो गया कि भाई बेचारे ठीक है। और औरंगजेब ने सोचा क्या कि कंपनी एक व्यापारी लोग हैं, हमारा क्या बिगाड़ेंगे। और भाई साहब ने क्या सोचा था कि ये आने वाले समय में तुम्हारे ही पूर्वजों को लाल किले से बाहर कर देंगे, उन्होंने सोचा ही नहीं था ऐसा। ये क्या करते हैं, चलो माफ़ किया और कुछ रुपये आपका जो खर्चा हुआ ना खर्चा दो हमें, जो इतना हुआ लड़ाई में, और आप ना कर सकते हो व्यापार, इनको वापस दे देता है औरंगजेब, चलो करो भाई कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब क्या होता है इसके आगे, मैं थोड़ी सी इंक डाल लेता हूँ इसमें। अब इसके आगे क्या होता है भाई, सोलह सौ अठानवे में बोर्ड पे कहाँ तक जगह दिख रही है, बोर्ड तो कंप्लीट हो गया भाई, इससे नीचे तो बोर्ड तो है दिख नहीं रहा, वहाँ लिख दूँ यहाँ तक। सोलह सौ अठानवे में, सोलह सौ अठानवे में अंग्रेजों को तीन जगह लिखता हूँ मैं, सूतानाती, कलिकत्ता, कलिकाता, जो कलकत्ता भाई, कलिकाता, गोविंदपुर, गोविंदपुर, इन तीन गांवों की जमींदारी मिल गई सोलह सौ अठानवे में अंग्रेजों को। इन तीन गांवों की जमींदारी मिल गई, सूतानाती, कल, कलिकाता और गोविंदपुर, ठीक है, स्क्रीन पे सब दिख रहा। इन तीन गांवों की जमींदारी मिल गई किसको, अंग्रेजों को। अच्छे से भाई इनकी जमींदारी मिल गई। अब जमींदारी के बाद क्या करते हैं, ये एक बंदा आता है जिनका नाम है जॉब चारनाक, जॉब चारनाक, ठीक है। एक और बंदा है जिनका नाम है जॉब चारनाक, जॉब चारनाक। अब भाई इनका हो गया यहाँ पे अधिकार। अधिकार होने के बाद ये क्या करते हैं, अधिकार होने के बाद एक किला बनाते हैं, कहाँ पे, कलकत्ता में। ये तीनों गांव को मिला के बना देते हैं आज का जो कलकत्ता है वो, कौन, जॉब चारनाक। और एक किला बनाते हैं जिसका नाम है फोर्ट विलियम। क्या नाम है भाई, फोर्ट विलियम। एक फोर्ट विलियम नाम के किला बनाते हैं। अब एक बात ध्यान में रखेंगे आप कि दो क्वेश्चन होते हैं आपसे कि फोर्ट विलियम कहाँ है, ठीक है, फोर्ट विलियम कहाँ है, सेंट फोर्ट सेंट जॉर्ज कहाँ है, फोर्ट सेंट जॉर्ज कहाँ है, मद्रास में है। दूसरा हमने लिखा था कि फोर्ट विलियम कहाँ है, ठीक है, फोर्ट विलियम कहाँ है, ये कलिकत्ता, कलकत्ता में। कलिकत्ता से पहले सूतानाती, कलिकत्ता, गोविंदपुरी तीन गांव थे जहां की जमींदारी अंग्रेजों को मिल गई थी। जॉब चारनाक ने तीनों को मिलाकर एक अलग से एक बड़ा शहर बना दिया, जो आज का शहर है कलिका कलकत्ता। कलकत्ता को वहाँ फिर बना दिया था कुछ समय के बाद राजधानी, और उसके बाद 1911 में राजधानी ट्रांसफ़र करके कर दी थी दिल्ली, जो कि 1112 में फिर वो स्थापित हो गई थी। ठीक है, ये था भाई, यहाँ से आप लिख सकते हैं, एक बार स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। और भी कहीं जगह बची क्या? हाँ थोड़ी थोड़ी और बची है, मिटा देते हैं एक बार इसको, एक बार रिवाइज कर लेते हैं। यहाँ से पढ़ रहे थे हम 1615 में सर टॉमस रो संपूर्ण भारत में व्यापार करने की अनुमति हासिल कर लेता है। 1633 में पूर्वी क्षेत्र में फैक्ट्री स्थापित कर लेते हैं अंग्रेज, ये पूर्वी क्षेत्र था। सोलह सौ उनतालीस में चंद्रगिरी के शासक से मद्रास को पट्टे पर ले लेते हैं, और मद्रास को पट्टे पर कौन लेता है? फ्रांसिस डे है इसका नाम, ये एक अंग्रेज अधिकारी है। और फोर्ट सेंट जॉर्ज किला बनाते हैं, जो कि है मद्रास में। दूसरा किला फोर्ट विलियम जो कि है कलकत्ता में। और इसके बाद है सोलह सौ इक्यावन में हुगली में कारखाना स्थापित करते हैं। और सोलह सौ अड़सठ में सम्राट ने बम्बई कंपनी को दे दी, इंग्लैंड के सम्राट ने बम्बई कंपनी को दे दी, जिससे इनका व्यापार और बढ़ गया और यहाँ से व्यापार करने लगे। और सोलह सौ छियासी में हुगली को इन्होंने अंग्रेज़ों ने जीत लिया, जिस कारण मुगल सम्राट के साथ इनका विवाद हो गया और उनको यहाँ से बाहर निकाल दिया गया। वापस गलती मांगने पर, इनका हर्जाना देने पर ये वापस व्यापार करने के लिए आ गए। फिर इन्होंने क्या किया, सोलह सौ छियासी के बाद कहाँ था, सोलह सौ अठानवे में इनको सुतानाती कलिकातर गोविंदपुरी की जमींदारी मिल गई, जिसमें जॉब चारनाक ने तीनों को इकट्ठा करके कलकत्ता बना दिया और एक फोर्ट विलियम की स्थापना कर दी। ठीक है, ये था भाई, यहाँ तक सही है। अब सत्रह सौ सत्रह का दौर है भाई, सबसे बड़ी गलती यहाँ होती है भाई सत्रह सौ सत्रह, क्योंकि सत्रह सौ सात में ना औरंगजेब मर गया था। ये तो बेचारा मरा वो मरा, लेकिन उसके बाद वाले ऐसे नालायक आए, इन्होंने सब कुछ डुबो दिया, ऐसा मानते, मैं नहीं मानता भाई, लोग कहते हैं। अब सत्रह सौ सत्रह में क्या हुआ कि एक समय था कि फर्रुखसियर शासक था, हिंदुस्तान का शासक कौन था? फर्रुखसियर। फर्रुखसियर कौन है? फर्रुखसियर।
कौन है भाई? फर्रुखसियर है। फर्रुखसियर को हो जाती है एक बीमारी, बेचारे को एक फोड़ा हो जाता है, और इसका इलाज करने के लिए एक अंग्रेज डॉक्टर है, डॉक्टर का नाम है भाई, डॉक्टर का नाम क्या है? विलियम हैमिल्टन। डॉक्टर का नाम है विलियम, विलियम हैमिल्टन। वैसे तो नाम नहीं पूछता ऐसे, कितने याद रखेंगे बच्चे। हैमिल्टन, विलियम हैमिल्टन को क्या कहता है ये? विलियम हैमिल्टन आता है इसका इलाज करने के लिए और वो इसका इलाज कर देता फर्रुखसियर को। अब फर्रुखसियर क्या कर देता है, एक फरमान जारी करता है, एक फरमान जारी करता है कि भाई आप है ना तीन हज़ार रुपये वार्षिक, तीन हज़ार रुपये वार्षिक दें, वार्षिक खर्चा दें या वार्षिक पेंशन दें, और आप क्या कर सकते हैं, व्यापार करें बंगाल में। आप क्या करें, वहाँ पे फ्री में व्यापार करें तीन हज़ार रुपये के बदले में, ठीक है ना, आपको व्यापार करने की अनुमति मिल जाती है। अब ये क्या करते हैं भाई, इतनी छूट मिलने के बाद ये तो भाई सब कुछ करेंगे क्योंकि उनके अधिकार में आ जाता है। और यहाँ से ना जो मुगल सम्राट के अध्यादेश से या क्या है फरमान से, और वहाँ जो बंगाल में शासन कर रहे हैं छोटे मोटे नवाब, वो वहाँ पे बंगाल शासन में पढ़ेंगे। अब क्या है कि उनके बीच ना एक विवाद हो जाता है कि राजा साहब आपने इनको फ्री में दे दिया, हमें जो टैक्स है वो आपको पे करना पड़ रहा है, हमारा तो नुकसान है। अब ये तो सौ रुपये की चीज़ है ना, इनको टैक्स नहीं देना पड़ता, ये सौ रुपये की चीज़ एक सौ दस में बेच सकते हैं, मैन्युफैक्चरिंग पे सौ रुपये का खर्चा है, ये एक सौ दस में बेच देंगे, दस रुपये का बेनिफिट। और हमें जो सौ रुपये का खर्चा आता है उसके ऊपर बीस रुपये तो आप टैक्स ले रहे हो, और दस रुपये अगर हम कमाएंगे तो ये तो एक सौ तीस रुपये की हो जाती है, एग्जाम्पल के लिए मैं बता रहा हूँ। तो कहेंगे ये तो इसमें तो हमारा खर्चा है, इनका उत्थान है। और यहाँ से जो विवाद आरंभ होता है, और यही विवाद है ना इंडिया को ले डूबता है। कई बार कहते हैं एक फोड़ा भारत का भविष्य बदल देता है, और ये इसका फोड़ा है फर्रुखसियर का, ये फोड़ा है ना एक भारत का भविष्य बदल देता है भाई। और इसके बाद क्या होता है कि इनकी हो जाती, ठीक है। अब ये क्या करते हैं, <clears throat> इनको ये अनुमति मिल गई, सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी में जीत जाते हैं, सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर में जीत जाते हैं, फिर ये मराठों से जीत जाते हैं, अठारह सौ तीन में ये मराठों से इस क्षेत्र को, हरियाणा, दिल्ली वगैरह इस क्षेत्र को भी विजित कर लेते हैं। धीरे धीरे करके बहुत क्षेत्र पर विजित कर लेते हैं ये और अपना अधिकार स्थापित कर लेते हैं। अठारह सौ सत्तावन तक सब कुछ, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है जिसमें इनका एकाधिकार और बढ़ गया, ठीक है। फिर ये अंग्रेज सर, मतलब ब्रिटिश सरकार के अधीन आ गया और ये उन्नीस सौ सैंतालीस तक इनका ऐसे चलता रहा। इस दौरान एक घटना और भी होती है कि इसके बाद और भी आते हैं कौन, इनके बाद आते हैं भाई, एक ट्रिक मैं बताऊं आपको कौन कौन सा है, P D E.
और क्या था, डी, डी एफ। मूल रूप से जो आए हैं विदेशी वो ये आए थे, पी से तो आए थे पुर्तगाली, अगर आपको याद नहीं रहता तो पुर्तगाली, डी से आए थे डच, ई से आए हैं अंग्रेज और डी से आए हैं डेन्स। ये डेन्स तो बेचारे आए कुछ दिन व्यापार किया, अपनी व्यापारिक कोठियाँ बेच के चले गए, इन्होंने कुछ नहीं किया बेचारों ने। फिर लास्ट में आते हैं डेन्स के बाद नीचे नहीं दिख रहा, इसके बाद आते हैं अफ से फ्रांसीसी, ठीक है, फ्रांसीसी आते हैं भाई, ये फ्रांसीसी आते हैं लास्ट में और ये ताबड़तोड़ तबाही मचा देते हैं अंग्रेज़ों की एक बार तो। और अंग्रेज़ों की और फ्रांसीसियों की तीन लड़ाइयाँ होती हैं जिनको बोलते हैं कर्नाटक युद्ध, ठीक है, कर्नाटक युद्ध। और कर्नाटक युद्ध में लास्ट में फ्रांसीसी हार जाते हैं। पहली क्रांति में तो कौन जीतते हैं, फ्रांसीसी जीतते हैं। एक डुप्ले डुप्ले कैंडिडेट आता है इनका वायसराय, वो इनकी बहुत बड़ी खरामाटी करता है भाई, ठीक है, अंग्रेज़ों की बड़ी मारा पीटी करता है इनके साथ और यहाँ पे ना अपना आतंक फैला देता है। लेकिन क्या होता है कि उसके बाद के जो शासक आते हैं ना, जो बड़े वायसराय आते हैं, वो इतने मजबूत नहीं होते। एक नाम पढ़ेंगे आगे चल के हम, गोड्यू। वो गोड्यू बेचारा ऐसा गोधू था, उसने क्या कर दिया, सारा जो डुप्ले की जो पॉलिसी थी वो सारी फ्लॉप कर दी और लास्ट में कर्नाटक के तृतीय युद्ध में हार के चले जाते हैं। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आगे हम पढ़ेंगे वो स्टेप टू स्टेप पढ़ेंगे कैसे कि भाई फ्रांस ये कर्नाटक की पहली लड़ाई किस किस के बीच में हुई थी, कर्नाटक की दूसरी लड़ाई क्या हुई थी, उसमें कौन विजयी हुआ था, कौन हार गया था, ठीक है, ये हम पढ़ेंगे वहाँ पे। तो इसके बाद आ जाते हैं भाई डेंस। अब थोड़ा सा पढ़ लेते हैं डेंस के बारे में। डेंस आते हैं सोलह सौ कब में, सोलह सौ सोलह में। जो डेंस आते हैं कहाँ लिखे थे डेंस, डेंस लिखे थे यहाँ तक दिख रहा, सोलह सौ सोलह में तो आ जाते हैं बेचारे। और कुछ दिन ये फैक्ट्री खोलते हैं, पहली फैक्ट्री खोलते हैं सोलह सौ बीस में। और ट्राम्बकोर क्या नाम है इनका, फैक्ट्री का नाम है भाई एक मिनट के लिए, ट्रैंकोबार। सोलह सौ बीस में एक फैक्ट्री खोलते हैं ट्रैंकोबार में, ट्रैंकोबार में एक फैक्ट्री खोलते हैं ये। और ये बेचारे ना कुछ ऐसे ही कुछ दिन के बाद और सोलह सौ सत्रह सौ पैंतालीस में अपनी फैक्ट्री ये बेच के अंग्रेज़ों को चले जाते हैं। अपनी सारी फैक्ट्री अंग्रेज़ों को बेच के ये सोलह सौ सत्रह सौ पैंतालीस में, सत्रह सौ पैंतालीस में ये अपनी फैक्ट्री अंग्रेज़ों को बेच देंगे।
और बेचारे चले जाएंगे, अंग्रेज़ों को बेच के चले जाते हैं। कहते हैं कि भाई हमें कोई लड़ाई झगड़ा नहीं करना, हमें कोई मतलब नहीं यहाँ से, हम तो बेचारे शरीफ आदमी हैं। फ्रांसीसी आते हैं। फ्रांसीसियों में क्या होता है कि एक नाम सुना होगा, जब हम वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ेंगे तो वहाँ पढ़ेंगे हम, नाम एक खतरनाक आदमी है भाई, एक बहुत खतरनाक है, वर्ल्ड हिस्ट्री के दौरान पढ़ेंगे लुई चौदहवें, चौदहवें लुई चौदहवें एक ऐसे खतरनाक बंदे हैं, वहाँ पढ़ेंगे वर्ल्ड हिस्ट्री में। अभी क्या करता है कि भाई हम भी ना व्यापार करेंगे, और सोलह सौ चौंसठ में पता नहीं इसमें कौन सी मात्रा आ जाती है कि चलो भाई आप भी पूर्व पूर्वी देशों में व्यापार करो, और एक कंपनी स्थापित करते हैं French East India Company, French East India Company. और ये कहते हैं कि जाओ पुर्तगाल, अब जाओ पूर्वी देशों में जाकर व्यापार करो, और यहाँ से ये आते हैं बेचारे। अब जो फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसकी समस्या ये होती है कि वो पूर्ण रूप से ना सरकार के अधीन है, जो पॉलिसी होंगी वो सरकार की होंगी, जो खर्चे लगेंगे वो सरकार के लगेंगे, जो आपकी इनकम देनी है उसका हिसाब किताब सरकार रखेगी। इस कारण क्या है कि सरकार के कंट्रोल में हो जाती है फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी है, French East French East India जो कंपनी है ना, वो पहले ईस्ट इंडिया कंपनी थी, फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी है, ये पूर्ण रूप से सरकार के अधीन हो जाती है, जिस कारण से ये अपना संपूर्ण विस्तार नहीं कर पाती। और जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी अंग्रेज़ों की, वो क्या है कि सरकार के नियंत्रण में पूर्ण रूप से नहीं है, पॉलिसी तो मानती है पर पूर्ण रूप से नहीं है, इसलिए अपना विस्तार वो मनचाहा कर लेते थे, क्योंकि वहाँ के शासक है जाओ भाई आपको पूरी छूट है, आपको अनुमति है, और ये ऐसा नहीं कर पाते थे। ठीक है, तो यहाँ से ये आते हैं और इसके बाद क्या हो जाता है भाई, आप आप देखेंगे कि इनका दौर ऐसा चलता है कि ये एक बार तो अपना ये भी कुछ करते हैं, इनका भी एक वॉइस रहता है जिसका नाम डुप्ले है, जो हमने पढ़ा था, और फिर गोड्डू आके इनका बेचारे का काम खत्म कर देते हैं। यहाँ से कोई ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते, और इनके जो क्वेश्चन बनते हैं वो आगे चल के हम एम सी क्यूज़ का एक एम सी क्यूज़ की एक सीरीज चलाएंगे कि जो हम पढ़ रहे हैं उनकी सीरीज से एम सी क्यूज़ की सीरीज चलाएंगे, लेकिन समय लगेगा। वहाँ हम जितने भी आपके एम सी क्यूज़ होते हैं वो पढ़ेंगे, यहाँ हम इनकी स्टोरी पढ़ रहे हैं। एक्स्ट्रा में जो भी आपके नज़दीक पेपर आते हैं उनके प्रैक्टिस मॉक टेस्ट भी कराए जाएंगे। तो आज की वीडियो हम यहाँ पे ख़त्म करते हैं। आगे की जो वीडियो रहेगी वो रहेगी अब इनके साथ उस समय किस क्षेत्र की स्थिति कैसी, हैदराबाद की स्थिति कैसी है, हैदराबाद को कौन जीत लेता है, कर्नाटक की स्थिति कैसी है, उनमें कौन से कौन से युद्ध होते हैं, मैसूर की स्थिति कैसी है, उनमें कौन से कौन से युद्ध होते हैं, और मराठों की स्थिति कैसी है, मराठों के साथ कैसे युद्ध होते हैं। ये सभी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं और इनके लिए। और फिर एक ऐसा ही बचता बंगाल, बंगाल में भी बहुत ज़्यादा वो होता है, लड़ाइयाँ होती हैं, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव क्षेत्र है। तो इन सभी के बारे में जानने के लिए आपको आगे की दो तीन क्लास हो सकता है चार पांच क्लास में जाके कवर हों, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, हम बड़ी गहनता के साथ समझेंगे इनको, और आप वहाँ तक अपनी क्लास ज़रूर देखें। आपकी क्लास यहीं पे कंप्लीट होती है, और आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.